नमस्कार, मैं परवीन कुमार। अभी हम चौसाला गांव से वजीरखेड़ा जाने वाली सड़क पर मौजूद हैं और मेरे पीछे आप देख रहे होंगे काफ़ी स्कूल की लड़कियां मौजूद हैं, कम से कम दस बारह लड़कियां हैं। ये तो सिर्फ दस बारह हैं, ये हर रोज़ चौसाला गांव में पढ़ने के लिए आती हैं वजीरखेड़ा गांव से। लगभग अगर गांव की मैं दूरी की बात करूं तो तीन साढ़े तीन किलोमीटर की दूरी ये तय करती हैं हर रोज़। और इनके पास ना कोई साधन है, ना कोई सरकार के द्वारा कोई बस प्रोवाइड करवाई गई है या कोई मान लीजिए व्हीकल इनके पास नहीं है ऐसा कि ये गांव से स्कूल चले जाएं या स्कूल से गांव चले जाएं। हर रोज़ की यह साढ़े तीन किलोमीटर की यात्रा यह पैदल ही तय करती हैं, गांव से स्कूल और स्कूल से गांव की जो इनकी यात्रा होती है। अभी फ़िलहाल जो मुद्दा चला हुआ है हरियाणा में सरकारी स्कूलों को लेकर के, एक सौ पाँच सरकारी स्कूल बंद कर दिए हैं सरकार ने, और उसके अलावा जो टीचरों की पोस्ट को कैप्ट किया जा रहा है और जो लगभग चालीस हज़ार के आसपास पद खाली पड़े हैं स्कूलों में, उनको भरने की बजाय टीचरों की पोस्ट को कैप्ट किया जा रहा है। तो ये तमाम सवालों को लेकर के गांव-गांव में धरने भी शुरू हैं, लेकिन इन लड़कियों से जेन्युइन समस्या है जो इनकी तरफ किसी का ध्यान ही नहीं जाता। बच्चे किस तरीके से अ, जो परिवार है उनके अभाव की ज़िंदगी जीते हैं और अभाव की ज़िंदगी जीते हुए वो अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में पढ़ाने के लिए मजबूर होते हैं, क्योंकि सरकारी स्कूल का ढांचा इस तरीके से आज गढ़ दिया गया है कि उनको लगातार या तो ख़त्म किया जा रहा है या फिर उनकी जो मेंटेनेंस होनी चाहिए या उसमें स्टाफ भर्ती होना चाहिए वो कहीं पर नज़र नहीं आ रहा। तो ये आप तस्वीरों में देख सकते हैं, सामने काफ़ी लड़कियां मौजूद हैं और इन लड़कियों से ही जानेंगे कि ये पैदल यात्रा करती हैं, इनको किन किन समस्याओं का हर रोज़ सामना करना पड़ता है, ये भी आपको हम दिखलाएंगे। बच्चे क्या नाम है भाई?
नेहा।
कौन सी क्लास में पढ़े करो?
प्लस वन में।
प्लस वन में पढ़ो। कहाँ, कौन सा गांव आपका?
वजीरनगर।
वजीरनगर। और आप आओ कहाँ पे हो पढ़ने?
चौसाला में।
अच्छा, पहले तो ये बताओ आपके गांव में कितने तक का स्कूल है?
आठ तक का।
आठ तक का है। क्या आपने ये नहीं लगता कि बारह तक का स्कूल आपके गांव में होना चाहिए?
लगा है।
अच्छा, हर रोज आप जो तय करो या दूरी, मतलब पैदल आओ या कैसे आओ आप?
पैदल भी आ जाओ, साधन करवा लेते हैं।
अच्छा, किसी न किसी को हाथ दे लो। तो ये कितने बच्चे आवे हैं लगभग वजीर खेड़ा तय?
चालीस पचास आंदे होंगे।
चालीस प-, चालीस पचास का आसपास आवे हैं हर रोज, मतलब गांव में दूसरा गांव में पढ़ने के लिए। तो ये देख सको भाई, ये प्लस वन की लड़कियां हैं और लगभग आप जो हो, आपका क्या नाम है भाई? आप बता दो।
काफी।
काफ़ी। कौन सी क्लास में पढ़ो?
प्लस वन।
अच्छा, आप भी सभी पैदल ही आओ, आओ जाओ।
हाँ जी।
तो आपकी मांग नहीं है कि भाई हमारा गांव में भी बारहवीं तक का स्कूल होना चाहिए, हम दूसरा गांव में जावा पढ़ने, आपने लगा है यह चीज़?
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
तो आप बच्चे, आपका क्या नाम है?
संगीता।
संगीता। आप कौन सी क्लास में हो?
प्लस वन में।
प्लस वन में हो। तो और बच्चे, आप कौन सी क्लास में हो भाई?
प्लस वन में।
अच्छा, प्लस सभी प्लस वन में है।
तो ये देख सको भाई प्लस वन के बच्चे हैं, तो आपने किन किन दिक्कत परेशानियों का सामना करना पड़ा है? एक बार जो आप एक बार अपनी ज़िंदगी का बारे में बताओ, जैसे आप कब से आ रहे हो, मतलब स्कूल में कि कौन सी क्लास से पढ़ रहे हो?
छठी कक्षा से पढ़ रहे हैं अंकल।
छठी कक्षा से पढ़ रहे हो। आपको क्या लगता है कि जैसे लगभग पाँच साल हो गए आपने, हर मतलब पाँच साल हो गए आप पैदल यात्रा करो, तो आपने किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ा इस दौरान? मतलब क्या लगा आपने कि भाई पैदल सफ़र होना चाहिए या कोई साधन होना चाहिए सरकार के द्वारा, कुछ मतलब बस वगैरह प्रोवाइड करनी चाहिए सरकार ने?
स, साधन होना चाहिए। हाँ।
अगर स्कूल नहीं दे रही तो कोई ऐसी मांग है आपने लगे कि ऐसी चीज़ की ज़रूरत है?
बस लग जाओ अंकल भाई।
वही बहुत है। तो ये देख सको आप भाई, इन बच्चों की सीधी सीधी मांग ये है कि भाई जैसे तीन साढ़े तीन किलोमीटर का पैदल सफ़र कर रहे हैं ये लगभग पाँच साल से, तो सरकार ने जो कदम उठाने चाहिए जैसे बच्चों की देखभाल के लिए या कोई व्हीकल लगाना चाहिए या कोई सरकारी बस लगाई जा सके, तो इन चीज़ों पर ध्यान देने की बजाय सबसे पहले तो सवाल यही है कि गांव में बारह तक का स्कूल होना चाहिए, लेकिन अगर वो नहीं प्रोवाइड करवा रही, दूसरे गांव में वो पढ़ने के लिए आ रहे हैं, तो उनके लिए जो साधन उपलब्ध करवा सका है वो साधन भी सरकार कहीं ना कहीं नहीं दे रही इन्हें। तो ये जेन्युइन समस्या है। तो सरकार जिन चीज़ों की तरफ ध्यान देना चाहिए उनकी तरफ आप आने लगे कि कहीं पर कोई भी ध्यान नहीं है। तो आप कैमरा सहयोगी अजय के साथ parveen kumar kaithal bag news देख रहे थे।